नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग CTET 2023 के लिए CDP के influence of heredity and environment topic को कवर करेंगे। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि मैं TOPIC WISE पूरे CDP को कवर कर रहा हूं, साथ ही साथ इस टॉपिक से प्रत्येक टॉपिक से जो भी प्रीवियस ईयर पेपर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसको भी डिटेल में देख रहे हैं। तो ये सीरीज आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, ना सिर्फ CDP को कवर करने के सेंस में बल्कि जो पूरी पेडागॉजी पूछी जाती है प्रत्येक सब्जेक्ट में 15 नंबर का, उसको भी सॉल्व करने में ये आपकी काफ़ी मदद करने वाला है। तो आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में हम लोग influence of heredity and environment यानी कि आनुवांशिकता और वातावरण का प्रभाव नामक टॉपिक को कवर करेंगे और इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखेंगे। इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इसके अलावा अगर आप प्रीवियस ईयर सभी सब्जेक्ट्स सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन के साथ साथ सभी सब्जेक्ट्स का कंप्लीट पेडागॉजी डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है influence of heredity and environment यानी आनुवांशिकता एवं वातावरण का प्रभाव। सबसे पहले जान लेते हैं कि आनुवांशिकता होती क्या है। तो जब आनुवांशिक गुण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक स्थानांतरण होते हैं तो इसे हम लोग आनुवांशिकता या फिर आनुवांशिक, अ, वंशानुक्रम कहते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, ध्यान से समझिएगा। जिस प्रकार से आपके माता-पिता से आपके पास कुछ विशेष गुण ट्रांसफर होते हैं, जैसे कि आप लोग देखते होंगे कि समाज में जिनके माता-पिता की हाइट थोड़ी कम है तो उनके बेटे की भी हाइट कम हो जाती है, या फिर कोई किसी के माता-पिता बहुत लंबे हैं तो उनके बेटे की भी हाइट उनके हिसाब से थोड़ी लंबाई अन्य बच्चों की अपेक्षा में तुलनी हो-, अ, तुलना में थोड़ी ज़्यादा होती है। इसके अलावा आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारे पेरेंट्स के, अ, पिता या फिर माता किसी एक के आँख का जो कलर होता है, कई लोग के ब्राउन होते हैं, कई लोग का भूरे कलर का होता है, तो उसके बच्चे पर भी इसका प्रभाव पड़ता है। कई बार देखा यह गया है कि अगर उनके पिता थोड़ा सा कॉन्फिडेंस की कमी से अगर हकलाते हैं तो उनके बच्चे में भी इस प्रकार के गुण ट्रांसफर हो जाते हैं और बच्चे भी हकलाने लगते हैं। तो ये सभी चीज़ें जो कि माता-पिता से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में लगातार ट्रांसफर होते हैं उसे हम लोग बोलते हैं वंशानुक्रम या फिर इसी को बोला जाता है आनुवांशिकता। उम्मीद करता हूं आपको अच्छे ढंग से समझ में आया होगा। जैसे कि शरीर का शरीर के त्वचा का जो कलर होता है, जैसे कि बहुत लोग थोड़े सांवले कलर के हैं तो ये आनुवांशिक है। आनुवांशिक कहने का मतलब कि अब इसको आप बदल नहीं सकते। आप कितना भी वातावरण के संपर्क में आइए, कितना भी कोई भी क्रीम लगा लीजिए, कितना भी साबुन से नहाइए, कितना भी, अ, ठंडे प्रदेश में चले जाइए, आपके स्किन का कलर अब नहीं बदलेगा। इसीलिए बोला जाता है कि जो आनुवांशिकता है या फिर जो वंशानुक्रम है वो स्थिर सामाजिक संरचना है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि एक बार जो आपको कलर मिल चुका है, आपके बॉडी का कलर मिल चुका है, आपकी आंख के रेटिना का कलर जो आपको एक बार मिल चुका है, अब इन्वायरमेंट में किसी भी प्रकार से आप इंटरेक्शन कर लें या फिर, अ, किसी भी इन्वायरमेंट में चले जाए, वो आपका बदलने वाला नहीं है। इसीलिए आनुवांशिकता को स्थिर सामाजिकरण, अ, सामाजिक संरचना के तौर पर देखा जाता है। ठीक है, उम्मीद करता हूं यहां तक आपको समझ में आ गया होगा।
ये तो मोटा मोटी हो गया आनुवांशिकता के बारे में, यानी आनुवांशिकता के बारे में सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है कि जो गुण आपके माता पिता से आपके अंदर ट्रांसफर हो रहे हैं उसे हम लोग आनुवांशिकता बोलेंगे, और वो स्थिर होगा, यानी कि वातावरण के संपर्क में आने से उसमें कोई भी प्रभाव या फिर बदलाव नहीं हो सकता है। ठीक है, वातावरण के बारे में बात कर लेते हैं तो मनुष्य के चारों तरफ का वह क्षेत्र जिसमें वह सीधे उसके संपर्क में आता है एवं उसका लालन पालन उससे प्रभावित होता है। अब लालन पालन कैसे प्रभावित होगा, ध्यान से समझिएगा। जैसे कि मान लीजिए कोई एक बच्चा, कोई एक बच्चा ऐसे घर में जन्म लिया जो कि गांव में, गांव से बिलोंग करते हैं, तो जाहिर सी बात है उनका जो लालन पालन होगा वहां का जो क्षेत्रीय परिवेश होगा उसके हिसाब से होगा। और कोई एक बच्चा मान लीजिए अमेरिका के बहुत डेवलप्ड एक तरीके से स्टेट में हुआ या फिर जापान में बहुत डेवलप्ड एरिया में हुआ, तो जाहिर सी बात है वहां का जो लालन पालन होगा उसके स्थानीय क्षेत्र से प्रभावित होगा। यही बोला जा रहा है कि मनुष्य के चारों तरफ का वह क्षेत्र जिसमें वह सीधे संपर्क में आता है और उसका जो लालन पालन होता है उसे प्रभावित होता है, इसे ही हम लोग वातावरण बोलते हैं। और वातावरण जो होता है वो स्थिर नहीं होता है। अगर मान लीजिए बच्चे का जन्म गांव में हुआ तो वो पढ़ाई के लिए कभी ना कभी तो शहर जाएगा, या फिर मान लीजिए किसी बच्चे का जन्म अमेरिका में हुआ तो वो इंडिया भी तो आ सकता है, किसी बच्चे का जन्म जापान में हुआ तो वो इंडिया भी तो आ सकता है, चाइना भी तो जा सकता है, यानी उसका इन्वायरमेंट बदल सकता है। ये हमारे हाथ में होता है कि हम किस प्रकार से बच्चे का इन्वायरमेंट बदल दें। लेकिन जो HEREDITY होती है, जो आनुवांशिकता होती है, एक बार जो गुण आपके माता पिता से मिल गया अब उसे आप चाह कर भी नहीं बदल सकते। ठीक है, तो ये अंतर होता है वातावरण और आनुवांशिकता में। आनुवांशिकता को बदला नहीं जा सकता, वो स्थिर सामाजिक संरचना है। वातावरण को बदला जा सकता है, इसे इस अस्थिर यानी कि जिसे बदल सकते हैं, अस्थिर सामाजिक संरचना के तौर पर देखा जाता है। यहां तक क्लियर। अब आते हैं अगले टॉपिक पर कि मनुष्य के लिंग का निर्धारण कैसे होता है। जैसे कि देखिए, मनुष्य के अंदर कुल छियालीस क्रोमोजोम्स पाए जाते हैं जो कि तेईस जोड़ों में होते हैं। अब यहां पर देख लीजिए, पुरुष में एक्स वाई क्रोमोजोम्स होते हैं और महिला में एक्स एक्स क्रोमोजोम्स होते हैं। अब लिंग का निर्धारण कैसे होता है, जैसे कि देखिए, अगर पुरुष से एक्स मिला और महिला से भी एक्स मिला तो ये क्या होगा, ये लड़की होगी। और अगर पुरुष से वाई मिला और महिला से एक्स मिला तो इस कंडीशन में क्या होगा, ये लड़का होगा। यानी कि लड़का होने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, ये क्रोमोजोम्स का जो वाई वाला फैक्टर है ये रिस्पॉन्सिबल है। और ये किसमें पाया जाता है, पुरुषों में पाया जाता है। यानी कि जो लिंग निर्धारित होने की प्रक्रिया है वो किससे निर्धारित हो रही है, वो पुरुषों से निर्धारित हो रही है, ना कि महिलाओं से। ठीक है, तो अगर आपसे ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि वाई वाला जो क्रोमोजोम होता है वो किसमें पाया जाता है, तो वो पुरुष में पाया जाता है। ठीक है, और महिला में कौन कौन सा क्रोमोजोम पाया जाता है, तो ये एक्स एक्स क्रोमोजोम पाया जाता है। तो ये भी कई बार सीटेट की परीक्षा में इस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं कि लिंग का निर्धारण किसके द्वारा होता है, तो वो पुरुषों के द्वारा होता है, क्योंकि इन्हीं में वाई क्रोमोजोम पाया जाता है।
इसके बाद से देखिए बच्चे का जो विकास होता है, चाहे किसी भी प्रकार के विकास की बात कर लीजिए आप, जिसमें बच्चे का संज्ञानात्मक विकास भी होगा, शारीरिक विकास भी होगा, उसके अलावा उसका संवेगात्मक विकास भी होगा, वो उसके वंशानुक्रम यानी कि आनुवांशिकता के साथ साथ उसके वातावरण के अंतःक्रिया पर निर्भर करता है। यानी कि जो बच्चे का डेवलपमेंट होगा उसमें उसका आनुवांशिकता भी रिस्पॉन्सिबल है और साथ ही साथ जिस इन्वायरमेंट में उसका लालन पालन हो रहा है वो भी इंपॉर्टेंट है। एक छोटे से उदाहरण के माध्यम से मैं आपको समझाना चाहता हूं। देखिए, एक वर्ष मान लीजिए एक किसान है, एक उत्तम किस्म का बीज बोया, ये बीज है मान लीजिए उत्तम किस्म का, उत्तम किस्म का बीज कहने का मतलब कि उसमें अच्छे पौधे के गुण हैं, यानी कि इसमें आनुवांशिकता, आनुवांशिकता क्या है, बहुत अच्छी है, अच्छे पौधे के गुण हैं, तो आनुवांशिकता यहां पर प्लस है। लेकिन मान लीजिए उस साल बारिश नहीं हुई, बारिश क्या होगा, बारिश जो होगा वो इन्वायरमेंट का पार्ट है, बारिश क्या होगा, इन्वायरमेंट का पार्ट है, बारिश क्या होगा, इन्वायरमेंट का पार्ट है। मान लीजिए उस साल बारिश नहीं हुई, बारिश नहीं हुई यानी कि इसे मैं निगेटिव से इंडिकेट कर रहा हूं, तो क्या फसल अच्छा होगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि अच्छे बीज के साथ साथ यहां पर बारिश यानी कि इन्वायरमेंट का होना भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी कि ये प्लस और ये भी प्लस रहेगा तभी काम करेगा, अगर कोई भी एक एब्सेंट रहेगा तो वो काम नहीं करेगा, उस पौधे का विकास अच्छे तरीके से नहीं हो सकता। अब इसी को इस प्रकार से समझिए कि मान लीजिए उस साल बारिश बहुत अच्छी हुई, बारिश मान लीजिए उस साल बहुत अच्छी हुई, यानी बारिश क्या था, इन्वायरमेंट था, बारिश बहुत अच्छी हुई, लेकिन बीज जो था वो उत्तम किस्म का नहीं था, यानी बीज की क्वालिटी अच्छी नहीं थी, तो बीज क्या है, आनुवांशिकता है, यानी कि क्या है ये HEREDITY है, HEREDITY, ठीक है। तो अब आप देखिए यहां पर बीज तो बारिश तो बहुत अच्छी हुई लेकिन बीज अच्छे किस्म का नहीं है, तो इस कंडीशन में भी एक चीज एब्सेंस है, वो क्या, उसके आनुवांशिकता अच्छे किस्म का नहीं था, इस वजह से उस वर्ष जो है वो फसल अच्छा नहीं होगा, फसल क्या होगा, अच्छा नहीं होगा। यानी कि देखिए ध्यान से समझ लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट मैं बनाने जा रहा हूं। देखिए ये इन्वायरमेंट हो गया और ये आपका HEREDITY हो गया, ठीक है। तो इन्वायरमेंट अगर प्रेजेंट है और HEREDITY एब्सेंट है, या फिर इन्वायरमेंट एब्सेंट है और HEREDITY प्रेजेंट है, तो दोनों कंडीशन में जो बच्चे का विकास होगा वो प्रभावित होगा। कैसे? नकारात्मक तौर पर, यानी दोनों यहां पर होना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके अलावा देखिए अगर इन्वायरमेंट भी एब्सेंट है और HEREDITY भी एब्सेंट है तो भी उसका विकास जो होगा वो क्या होगा, नकारात्मक तौर पर ही प्रभावित होगा। लेकिन अगर इन्वायरमेंट भी प्रेजेंट है और HEREDITY भी प्रेजेंट है तो बच्चे का जो विकास होगा वो बिल्कुल सकारात्मक तौर पर होगा, यानी कि बच्चे के विकास के लिए उसका आनुवांशिक गुण और साथ ही साथ उसका इन्वायरमेंट यानी कि उसका वातावरण दोनों इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, तभी बच्चे का विकास जो होता है वो निर्धारित होता है। यहां तक क्लियर? यानी कि प्रश्न आपसे पूरे इस चैप्टर का थीम इतना ही है कि बच्चे का जो विकास होगा, चाहे कोई भी विकास की बात कर लीजिए, संवेगात्मक, संज्ञानात्मक, शारीरिक, मनोवैज्ञानिक सभी विकास जो होते हैं वो बच्चे के इन्वायरमेंट के साथ साथ उसके आनुवांशिकता पर भी निर्भर करते हैं, ठीक है। तो यही पूरा चैप्टर आपका समाप्त होता है। अब चलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देख लेते हैं। पहला प्रश्न आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, विकास क्या है? तो देखिए पहला विकल्प दिया गया है विकास एक आयामी है, यानी इसे अंग्रेजी में यूनिडायमेंशनल कहा जाता है। तो क्या विकास केवल एक ही आयाम में होता है? नहीं, एक साथ कई आयामों में विकास हो रहे होते हैं, तो ये विकल्प निगेटिव हो गया। दूसरा विकल्प देखिए दिया गया है एक दिशाई। एक दिशाई कहने का मतलब कि बच्चा मान लीजिए प्रयास कर रहा है तो इस प्रकार से ऐसे चलते जा रहा है, एक ही दिशा में लगातार बढ़ रहा है, तो क्या ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है? नहीं। आपने अधिगम का पठार पढ़ा होगा जिसमें आपने देखा होगा कि बच्चा अगर प्रयास कर भी रहा है तो भी उसका अधिगम कई बार नहीं हो पाता है। इसके कई कारण होते हैं जिसके वजह से उसका जो ग्राफ होता है वो इस प्रकार ना जाकर के कुछ इस प्रकार से पठार यहाँ पर आ जाता है। तो ये एक दिशाई हमेशा नहीं रहता है, ये भी निगेटिव हो गया। चौथा विकल्प देखिए क्या कहा जा रहा है। चौथा विकल्प कहा जा रहा है कि आनुवांशिकता द्वारा पूर्ण पूर्ण रूप से पूर्व निर्धारित होता है, आनुवांशिकता के केवल रिस्पॉन्सिबल बताया जा रहा है। तो अभी मैंने आपको बताया कि बच्चे का जो विकास होता है वो केवल आनुवांशिकता से तय नहीं होता है, बल्कि उसके वातावरण पर भी निर्भर करता है। आनुवांशिकता से जो भी प्रॉपर्टी उसको मिली उसको तो हम बदल नहीं सकते, उसको हम बदल नहीं सकते, लेकिन जो इन्वायरमेंट है उसमें बदलाव करके बच्चे के विकास में बदलाव किया जा सकता है। यही विकल्प नंबर तीन में दिया गया। जैसे कि मान लीजिए एक बच्चा है जो कि एक ऐसे इन्वायरमेंट में है जहां पर पढ़ाई लिखाई का माहौल नहीं है, तो वहां पर उस बच्चे का डेवलपमेंट भी उसी प्रकार से होगा। वो फालतू के कामों में, खेलने में और इधर-उधर की एक्टिविटी में लगा रहेगा। लेकिन अगर उसको हम लोग एक ऐसे बच्चों के ग्रुप में डाल दें जहां पर पढ़ाई का इन्वायरमेंट है, तो धीरे-धीरे आप देखेंगे कि उस बच्चे में भी बदलाव होगा। ये कैसे हुआ? ये वातावरण के वजह से हुआ, ये वातावरण के वजह से हुआ। यानी कि वातावरण जैसे ही उस बच्चे का चेंज होगा वैसे ही उस बच्चे में भी कहीं ना कहीं पढ़ने के लिए प्रति लालसा जागृत होने लगेगी। यानी कि बच्चे का जो विकास है वो पूरी तरीके से इन्वायरमेंट के बदलाव के हिसाब से थोड़ा सा उसमें चेंज किया जा सकता है। यानी कि जो बच्चे का विकास है वो केवल इन्वायरमेंट पर नहीं, केवल आनुवांशिकता पर नहीं, बल्कि दोनों के अंतःक्रिया के द्वारा निर्धारित होता है। ऑप्शन नंबर तीन यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, बच्चों का विकास इनमें से किसका परिणाम है? तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि इन्वायरमेंट के साथ साथ आनुवांशिकता भी होना चाहिए, ठीक है। पहला देखिए, केवल आनुवांशिकता गलत हो गया, केवल वातावरण गलत हो गया, विद्यालय और शिक्षा गलत हो गया, आनुवांशिकता और वातावरण के बीच परस्पर अंतःक्रिया, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। ये प्रश्न आपके सोचने समझने का तरीका बदल सकता है। देखिए इस टॉपिक से किस प्रकार से प्रश्न और बनाए जा सकते हैं जो कि पूरी तरीके से आपके क्रिटिकल थिंकिंग पर डिपेंडेंट होता है, ये आपको ये प्रश्न अच्छा उदाहरण देगा। देखिए, यह अवधारणा कि बच्चों के आचरण को प्रबलीकरण और दंडों के द्वारा परिवर्तित किया जा सकता है, इस विचार पर आधारित है कि प्राथमिक रूप से विकास किससे प्रभावित होता है। अब बच्चे को दंड कैसे दिया जाएगा? बच्चे को दंड आनुवांशिक तौर पर थोड़ी दिया जाएगा। मान लीजिए बच्चे का जब जन्म हुआ तो उसमें जो जीन्स ट्रांसफर हो रहे हैं, जो गुण उस बच्चे में आनुवांशिक गुण ट्रांसफर हो रहे हैं, उस गुण में बच्चे को दंड थोड़ी दिया जाएगा।
बच्चे को दंड कैसे दिया जा सकता है? इन्वायरमेंट के माध्यम से, यानी बच्चे को, बच्चे का जब जन्म हो गया तो जिस परिवेश में उसका लालन पालन हो रहा है, हो सकता है उसमें उसको शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से दंड देने की बात की जा रही है। तो यानी कि आनुवांशिक तौर पर बच्चे को दंड नहीं दिया जा सकता, बच्चे को दंड केवल वातावरण के माध्यम से दिया जा सकता है। तो हमसे यह पूछा जा रहा है कि इस विचार पर आधारित है कि प्राथमिक रूप से बच्चे का विकास किससे प्रभावित होता है, तो इसका उत्तर केवल वातावरण होगा। क्यों? क्योंकि मैं आपको बता चुका हूं कि ध्यान से समझिएगा, जो बच्चे को दंड मिलेगा उसको उसके जीन्स में दंड थोड़ी दिया जाएगा, उसके आनुवांशिक लक्षणों में दंड थोड़ी दिया जाएगा। जाहिर सी बात है उसको पीटना है, उसको मारना है, उसको दंडित करना है, तो कैसे करना होगा? उसको बाहर जब बच्चा जन्म लेगा तभी तो आप उसको पीट पाएंगे। यानी बच्चे का लालन पालन जिस कंडीशन में हो रहा है वो उसका क्या कहलाएगा? वो उसका वातावरण कहलाएगा। यानी कि ये विचार क्या दर्शाता है? ये विचार ये दर्शाता है कि बच्चे का विकास केवल वातावरण द्वारा निर्धारित होता है। ठीक है, तो यहां पर आनुवांशिक दिया गया गलत हो गया, आनुवांशिक और वातावरण दिया गया तो ये भी गलत हो गया। ना तो आनुवांशिकता और ना ही वातावरण, तो ये भी गलत हो गया, क्योंकि एटलीस्ट बच्चे को दंड के द्वारा कंट्रोल करने की बात की जा रही है और दंड कहां से दिया जाएगा? उसको बाहर से दिया जाएगा, यानी वातावरण का पार्ट हो गया। ऑप्शन नंबर तीन यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, विकास के विषय में सही वक्तव्य को चुनिए, यानी सही स्टेटमेंट को आपको सेलेक्ट कर लेना है विकास के बारे में। ठीक है, चौथा विकल्प दिया गया है, सभी व्यक्ति एक ही आयु और गति से विकास के पड़ावों को प्राप्त करते हैं, यानी कहा जा रहा है कि सब में विकास एक समान से होगा। तो क्या यह प्रैक्टिकली पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है। इंडिविजुअल डिफरेंसेज आएंगे ही आएंगे, क्योंकि प्रत्येक बच्चे का इन्वायरमेंट एक जैसा नहीं होगा, प्रत्येक बच्चे की आनुवांशिकता एक जैसी नहीं होगी। यानी कि ये नहीं कहा जा सकता कि प्रत्येक बच्चा एक समान गति से डेवलप करेगा, क्योंकि प्रत्येक बच्चे की इन्वायरमेंट और उसके जीन्स जो ट्रांसफर हुए हैं वो अलग-अलग होंगे। इसलिए ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा विकल्प दिया गया है कि विकास पूर्ण रूप से आनुवांशिकता से योजनाबद्ध है, तो यह भी विकल्प गलत है, क्योंकि आनुवांशिकता के साथ साथ वातावरण भी रिस्पॉन्सिबल होता है। पहला विकल्प देखिए, विकास एक दिशाई है और एक आयामी है, यानी कहा जा रहा है कि एक ही डायरेक्शन में विकास केवल बढ़ता है और एक आयामी यानी एक ही डायमेंशन में केवल विकास होता है। देखिए, बच्चे के संज्ञानात्मक विकास, शारीरिक विकास, मनोवैज्ञानिक विकास, ये सभी विकास की बात करते हैं जो कि उसके आयाम के तौर पर देखे जाएंगे, तो ये कहीं ना कहीं गलत हो गया, एक आयाम नहीं होता है। एक ही विकल्प बचा, विकास परिवर्तनीय है। अभी मैंने आपको बताया कि बच्चे के द्वारा जो जीन्स मिल चुके हैं उसमें तो परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन अगर इन्वायरमेंट में बदलाव कर दिया जाए तो निश्चित तौर पर उसमें परिवर्तन हो सकता है। देखिए, अगर आप आ, बच्चे का जन्म हुआ और एक निश्चित आयु के बाद अगर वो जिम जाता है तो उसके शरीर में थोड़ा सा परिवर्तन होने लगता है, और वहीं दूसरा बच्चा अगर उसी इन्वायरमेंट में है लेकिन जिम नहीं जाता है तो उसका शरीर उसकी अपेक्षा कम गठीला रहेगा। यानी कि विकास क्या है, विकास में शारीरिक विकास भी तो आता है, यानी शारीरिक विकास को हम लोग कंट्रोल कर पा रहे हैं। कैसे? इन्वायरमेंट के हिसाब से, कि उस बच्चे को जिम का इन्वायरमेंट दे दिया गया तो वो उसका शरीर उसी हिसाब से ढलने लगा, और जो मेहनत नहीं कर रहा है, दिन भर बैठा हुआ है, दिन भर लेटा हुआ है, तो उसका उस हिसाब से शारीरिक विकास नहीं हो पाएगा। यानी विकास को परिवर्तनीय कहा जा सकता है। कैसे? इन्वायरमेंट के माध्यम से। ऑप्शन नंबर टू यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बाल विकास में आनुवांशिकता और परिवेश। परिवेश को यहाँ पर आप इन्वायरमेंट के तौर पर समझिएगा, क्योंकि बच्चे का जो परिवेश होता है वो उसका इन्वायरमेंट यानी वातावरण है, ठीक है। यानी बच्चे की आनुवांशिकता और वातावरण की भूमिका के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पॉजिटिव वाला यानी सही स्टेटमेंट हमसे पूछा जा रहा है। पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि परिवेश की भूमिका निश्चित होती है, यानी इन्वायरमेंट की भूमिका निश्चित बताई जा रही है, यानी कि जिसे बदला नहीं जा सकता, स्थिर बताया जा रहा है, जो कि गलत है, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि बच्चे का इन्वायरमेंट बदला जा सकता है और आगे पढ़िए आनुवांशिकता के प्रभाव को बदला जा सकता है, तो ये विकल्प निगेटिव है। आनुवांशिकता क्या होती है? स्थिर होती है। मैंने आपको कॉन्सेप्ट में स्टार्टिंग में ही बताया कि आनुवांशिकता को आप बदल नहीं सकते। आपके आंख के रेटिना का कलर जो आपके आनुवांशिक गुण के तहत मिल चुका है, क्या आप उसे बदल पाएंगे? नहीं बदल पाएंगे। इसी प्रकार से मान लीजिए आपके कल, स्किन का कलर जो मिल चुका है, क्या आप उसे बदल पाएंगे? नहीं बदल पाएंगे। लाख क्रीम लगा लीजिए, वो नहीं कलर चेंज होगा। तो ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, आनुवांशिकता की भूमिका निश्चित होती है जबकि परिवेशीय कारकों का प्रभाव न्यूनतम होता है। यहां तक तो पॉजिटिव था, आनुवांशिकता का प्रभाव निश्चित होता है यानी कि स्थिर होता है, लेकिन परिवेश यानी वातावरण का प्रभाव न्यूनतम नहीं होता है, बल्कि ये इक्वली होता है, दोनों के अंतःक्रिया से निर्भर करता है। तो ये विकल्प निगेटिव हो गया क्योंकि न्यूनतम बताया गया था। पर्यावरण का भी उतना ही प्रभाव पड़ता है जितना आनुवांशिकता का, ठीक है, न्यूनतम नहीं होगा। ऑप्शन दो भी यहां पर निगेटिव हो गया। तीसरा विकल्प देखिए, आनुवांशिकता और परिवेश दोनों की भूमिका निश्चित होती है और इसे बदला नहीं जा सकता, तो यह भी विकल्प निगेटिव है। देखिए, आनुवांशिकता को तो आप निश्चित कह सकते हैं, लेकिन परिवेश यानी वातावरण को आप निश्चित नहीं कह सकते। इसके अलावा कहा यह जा रहा है कि इसको बदला नहीं जा सकता, जबकि इन्वायरमेंट को हम लोग बदल सकते हैं, तो यह भी विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, विकास के विभिन्न क्षेत्रों में आनुवांशिकता और परिवेश के सापेक्ष प्रभाव अलग-अलग होते हैं। बिल्कुल सही बात है, इसीलिए इंडिविजुअल डिफरेंसेज आते हैं, क्योंकि प्रत्येक बच्चे का आनुवांशिकता अलग है, प्रत्येक बच्चे का परिवेश अलग है, और इसीलिए इसके सापेक्ष जो प्रभाव होगा वो भी अलग-अलग होगा, इसलिए बच्चे में इंडिविजुअल डिफरेंसेज आते हैं। ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा कारक भौतिक एवं सामाजिक दुनिया की जटिल शक्तियों को संबोधित करता है जो किसी बालिका के अनुभवों को उसके विकास के दौरान प्रभावित करते हैं। बालिका के अनुभव की बात की जा रही है, अनुभव बच्चे को कहां से प्राप्त होगा? उसके वातावरण से प्राप्त होगा। वातावरण यानी परिवेश में जो कुछ भी बच्चा देखेगा उसी से तो वो अंतःक्रिया करके अनुभव प्राप्त करेगा, यानी कुछ भी करके सीखेगा तो वातावरण में ही तो करेगा, उसके आनुवांशिकता से थोड़ी अब वो कुछ छेड़छाड़ कर सकता है कि अनुभव प्राप्त करेगा, नहीं, वो जो कुछ भी करेगा अपने वातावरण अपने परिवेश में करेगा। इसलिए अनुभव की जहां पर भी बात आएगी वहां पर वातावरण रिस्पॉन्सिबल होगा। देखिए, प्रकृति दिया गया गलत हो गया, क्रोमोजोम दिया गया गलत हो गया, आनुवांशिकता दिया गया गलत हो गया, लालन पालन यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। लालन पालन यानी कि उसके इन्वायरमेंट की बात की जा रही है, लालन पालन कहां होगा? उसके परिवेश में ही तो होगा। माता पिता भी उसके समुदाय का सदस्य है और समुदाय कहाँ रहता है? परिवेश में रहता है, और परिवेश को इन्वायरमेंट बोलते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर तीन यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, समकालीन विचारधाराओं के अनुसार बाल विकास की प्रक्रिया क्या है?
चौथा विकल्प दिया गया है, सिर्फ माता-पिता से प्राप्त आनुवांशिक गुणों द्वारा ही निर्धारित होता है। तो देखिए, सिर्फ आनुवांशिक गुणों को रिस्पॉन्सिबल बताया जा रहा है, जो कि गलत है। क्यों? क्योंकि इन्वायरमेंट की बात नहीं की गई है। तीसरा देखिए, का पूर्वानुमान बिल्कुल नहीं लगाया जा सकता, यद्यपि विकास के सभी के लिए एक दिशात्मक होता है। विकास सभी के लिए एक दिशात्मक नहीं होता है, बल्कि इंडिविजुअल डिफरेंसेज लिए हुए होता है, इसलिए ये गलत हो गया। पहला विकल्प देखिए, सभी बच्चों के लिए एक समान है, सभी बच्चे एक निश्चित आयु तक आते आते विशिष्ट निर्धारित लक्ष्य अवश्य प्राप्त कर लेते हैं, तो ये भी गलत है। सभी बच्चों के लिए एक समान नहीं होता है, बल्कि इंडिविजुअल डिफरेंसेज के हिसाब से उस बच्चे का विकास तय होता है। और इंडिविजुअल डिफरेंसेज कैसे होगा? बच्चे के आनुवांशिक गुण और उसके वातावरण जो कि अलग अलग हो सकते हैं, इसकी वजह से उसका विकास पूरी तरीके से निर्धारित होता है। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर टू देखिए, बहुआयामी होता है। बहुआयामी यानी कि मल्टी डायमेंशनल की बात की जा रही है, ठीक है। इसके अलावा देखिए बहुआयामी है क्योंकि बच्चे विभिन्न प्रकार के संदर्भों में पलते हैं, तो ये सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, विकासात्मक परिवर्तन किसका परिणाम है? चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं, ना तो वंशानुगत और ना ही पर्यावरणीय कारक का, तो ये विकल्प गलत हो गया क्योंकि वंशानुगत यानी वंशानुक्रम, आनुवांशिकता और पर्यावरण दोनों रिस्पॉन्सिबल है। तीसरा देखिए, केवल सामाजिक सांस्कृतिक कारक का, सामाजिक सांस्कृतिक कारक इन्वायरमेंट की बात कर रहा है लेकिन आनुवांशिकता की बात नहीं कर रहा, तो हमारा उत्तर नहीं होगा। किसी व्यक्ति को केवल आनुवांशिकता ढांचा, तो ये भी गलत हो गया। एक ही विकल्प बचा, आनुवांशिक और पर्यावरणीय परिस्थितियों का अनूठा संयोजन। अनूठा अनूठा संयोजन को हम लोग क्या बोलते हैं? अंतःक्रिया बोलते हैं, यानी ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, बच्चों में भाषा विकास किससे प्रभावित होता है? तो किसी भी प्रकार की विकास की बात की जाए, चाहे शारीरिक हो, संवेगा संवेगात्मक हो, संज्ञानात्मक हो, भाषाई विकास हो, सब सभी विकास जो होते हैं वो आनुवांशिकता के साथ साथ पर्यावरण पर निर्भर करते हैं। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। जैसे कि मान लीजिए किसी भी बच्चे के माता-पिता के मुख के अवयव में कुछ गड़बड़ी है जिसकी वजह से वो सही से शब्दों का उच्चारण नहीं कर पाते हैं, यानी कि उनके अंदर भाषा का विकास ठीक ढंग से नहीं हुआ है। तो कई बार कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो कि आनुवांशिक तौर पर चलती हैं। अगर अगर वो प्रॉब्लम, वो मुख के अवयव में जो प्रॉब्लम था उस बच्चे में भी आ गया, तो जाहिर सी बात है वो भी सही से उच्चारण नहीं कर पाएगा, यानी भाषा का विकास सही से नहीं होगा। लेकिन ये मुख के अवयव में प्रॉब्लम आया कहाँ से? ये आनुवांशिक आया कि उसके माता पिता में था तो उसके बच्चे में आ गया। इसके साथ ही साथ बच्चे का जो वातावरण होता है, जैसे कि ध्यान से समझिएगा, मान लीजिए कि यूपी में कोई बालक का जन्म हुआ किसी परिवार में, तो यहाँ पर माता पिता की जो भाषा होगी वो हिंदी भाषा होगी। तो जाहिर सी बात बात है जब बच्चे को इन्वायरमेंट हिंदी का मिला तो वो हिंदी ही सीखेगा, यानी भाषा का विकास कैसे हो रहा है? हिंदी हो रहा है। लेकिन अगर मान लीजिए किसी एक बच्चे का परिवार अ, अमेरिका में रहता है और वहां पर उस बच्चे का जन्म हुआ, तो वहां पर उसको इन्वायरमेंट इंग्लिश का मिला, तो वहां पर भाषा विकास किसका होगा? इंग्लिश का होगा। यानी कि ये इन्वायरमेंट पर भी पर भी डिपेंड करेगा, साथ ही साथ आनुवांशिकता पर भी निर्भर करेगा। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर होगा।
दोस्तों, ये टॉपिक पूरा समाप्त हो चुका है और इस टॉपिक से इसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपके मोटिवेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपका मोटिवेशन मुझे कहीं ना कहीं आने वाले वीडियोज़ में और बेहतर प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित करेगा। अगर आप प्रीवियस ईयर सभी सब्जेक्ट्स के सभी प्रीवियस ईयर सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन के साथ साथ सभी सब्जेक्ट्स के कंप्लीट पेडागॉजी को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।